रादे रादे आप सभी का स्वागत आमारी चैनल पर रादा जी के परम भक्त स्री प्रेमा नंदी जी महाराद जो ब्रंदावन में रहते हैं उन्होंने कुछ चिताब नहीं दी है कि देव से निकादसी के दिन भूल कर भी ये काम न करें नहीं तो बहुत कुछ बिगर सकता है इसलिए देव से निकादसी है 17 जुलाई की बुद्धवार की भग्वान विश्णू योग निद्रा में सयन करेंगे इसी दिन से चातर मास प्रारम हो जाएंगे चातर मास में विवाह मुन्यन ग्रह प्रवेश जैसे मांगलिक कारियों पर रोक लग जाती है धर्म गुरंतों के अनुसार असार मा के शुक्ल पक्षी देव से निकादसी का ब्रत विश्णू जी की क्रपा प्राप्त करने के लिए उत्तम फलदाई माना गया है सिरी माहराज जी की अनुसार एकादसी के दिन अन खाना बर्जित होना चाहिए किसी को भी अन खाना ही नहीं चाहिए यदि कोई मजबूरी है विमार है तो एक भुखत रहकर यानि एक वार साम को भोजन करने तो भी चलेगा लेकिन आगे बताते हैं महराज जी कि इस दिन कुछ ऐसे काम है जो भूल कर भी नहीं करने चाहिए नहीं तो दामपत्य जीवन में घर परिवार में तनाव आने लगता है क्लेस होने लगता है साथ ही करियर तता ब्यापार में भी बाधाय उत्पन होने लगती है आए जानते हैं महराज जी के इंसा देव सहनी एकदसी ब्रत के नियम क्या है क्या भूल कर भी नहीं करना कुछ लाप भी बताए है महराज जी नहीं और कुछ उपाए ध्यान से सुनिए आगे बढ़ने से पहले माता लक्ष्मी की कृपा चाहने वाले भक्त रादारानी के भक्त चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जे जे स्री रादे से हम अबसे लिखें ओम नमो भगवते बासुदेवाई लिखें भगवान लक्ष्मी और विश्मू की कृपा आप सब पर बनी रहेगी चैनल जरूर सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक और सेयर करें तथा कमेंट बॉक्स में कमेंट भी जरूर लिखें सबसे पहले लाब जान लीजिए फिर आपको बताते हैं क्या नहीं करना है देव सेनी एकादसी के अपार लाब है एकादसी का ब्रत मन को इस्तिर्ख करने के लिए और जीवन को सुखी बनाने के लिए किया जाता है देव से नेकादसी के बरत्थ से साथ जन्मों के पाप धुल जाते और मुरत्यू के बाद मोक्च मिलता है इस बरत्थ के प्रभाव से ब्यक्ति को नर्क की यातनाय नहीं जहलने पड़ती अकाल मुरत्यू का भै भी नहीं रहता एक्सिडेंटल डेथ बगेरे का भै छूट जाता है इस बरत्थ के प्रभाव से रिद्या सिद्या भगवान लच्ष्मी की क्रपासे देते हैं तथा घर में सुक सम्रिदी छा जाती है हर सदस बहुत ही मन लगा कर अपना काम करता है सभी द्यूटी फूल हो जाते है देवसेनी एकादसी के ब्रत रखने और विश्नु पूजा करने से मन सुद्ध होता है और मानसिक विकार दूर होते है तथा घर में बहुत ही खुशियां घर कर लेती है अब हम आपको बताएंगे क्या काम भूल कर नहीं करने है माता तुलसी इस दिन भगवान विश्नु का ब्रत रखती है और इसमें उन्हें बिल्कुल भी दखल पसंद नहीं है कि जिसमें वो भगवान विश्नु की तपश्या कर रही हो तो उन्हें कोई हिलाए या छूए इसलिए बिश्नु प्रिया तुलसी माता वह निर्जल ब्रत रखती है इसलिए जल न चड़ाएं साथ ही इस दिन तुलसी धल भी न तोड़ाएं हाँ इस दिन दिया जलाएं माता तुलसी के पास उसमें चुटकी बार हल्दी डालने तो आपके घर से निगेटिविटी दूर होगी या दिया साम के समय अबसे जलाएं लेकिन थोड़ी दूर रखते हैं उस दिया को ना तुलसी माता को छूना है ना उनके पास दिया रखना दूर से आर्ती कर दे हैं और दिया जला के रखते हैं दिया तो अबस जलाना लेकिन उन्हें छूना नहीं है पत्ते भी नहीं तोड़ना ध्यान रखना मंजरी भी नहीं तोड़नी है अगर आपने पत्ते पहले से तोड़कर नहीं रखे तो उनके आसपास सूखे पत्ते गिरे हो उनको जिससे वो हिले ना ऐसे दूर से उठा सकते तो आप पत्ते ले सकते हैं भगवान का भोग लगाने के लिए और फिर ध्यान रखना आपको देव सनी का दसी पर दातून करना दूसरे ब्यक्तियों की निंदा करना किसी और की बुराई करना किसी का मजाक उड़ाना किसी को मानसिक रूप से ठेश पहुचाना ißtug सभण समल कर रहें और हरिनाम जाप करते रहें रादे साम रादे साम सीता राम अन्य बात हैं जो धो ध्यान रखनी है देव सनी एक अदसी से एक दिन पहले एक दिन बाद और उस दिन समभोग नहीं करना पती-पत्नी को भले आप पती पत नहीं है आपको वो सर्टिफिकेट मिला हुआ इस चीज का लेकिन ये इस तीन दिन बचा के रखें आप इससे भग्मान भिष्णु माता लक्ष्मी की परम कृपा प्राप्त होगी और इस दिन एका दसी का प्रत दस्मीत से शुरू हो जाता ऐसे में दस्मी प्रत दस्मीत से द्वादसी तक ब्रह्मचरी का पालन करें बही चीज इस्तिरी प्रसंग ना करें संभोग ना करें और द्यान रखना देव से नेका दसी के दिन चावल खाना चावल का दान करना बर्जित माना जाता है ऐसा करने पर अगले जनम में कीड़े वकोड़े की जनम लेना होता है पारण के समय द्वादसी के रहने पर आप चावल दान भी कर सकते हैं चावल आप खिचली बना कर सकते हैं चावल दान कर सकते हैं दाल के साथ और किसी को खिला सकते हैं खिचली चावल खा सकते हैं लेकिन एका दसी के दिन इन से दूर रहें इसके बाद एक खास वात याद रखनी महाराच जी ने बताई है कि हो सके तो दस्मी की दिन एक बार भोजन करें रात का भोजन त्याग दें और एका दसी के दिन जो भी खाएं बहुत ज्यादा भर पेटना खाएं तथा तीन दिन घर में प्याज लहसुन नहीं पकना चाहिए बिल्कुल जो ब्रती है उसको तो छूना भी नहीं लेकिन जो ब्रती नहीं है उस परिबार में जिसमें किसी ने ब्रत रखा है लेकिन कुछ लने लोगों ने ब्रत नहीं रखा प्याज लहसुन का भोजन बर्जित है उस दिन प्याज लहसुन नहीं पकना चाहिए ब्रती का भी ब्रत खंडित माना जाता है पूरा ध्यान रखें इस वाद का देव सी नेकार रसी में तन के साथ मन की सुद्धता भी रखें दिन में सोई नहीं और रात में कम से कम 12 एक वजे तक जगें हर भजन करें सिरिमन नाराण जपें, रादे रादे स्याम जपें सिता सिता राम जपें या कीरतन करें अथवा आप रामाण भागवत, गीता कुछ भी पठन पाठन करें लेकिन सोई ना दिन में और रात को कम से कम 12 वजे तक इतना अगर आपने कर लिया तो भगवान विश्व की महान किरपा आप पर होगी महाराज जी कहते है कि भगवान तो अहद्यू की किरपा करने वाले तयार ही रहते हैं कि कौन भक्त हमें मन से बुला रहा है कौन सनातनी पद्धती से हमें बुला रहा है उसके घर पर चलें कमेंट बॉक्स में जैसीर इरादे से हम लेका है उनल सबस्दा दो